अल इंडिया मजलिसे तेहादुल मुस्लिमीन यानि AIMIM के अज्यक्ष असदुदिन ओवेसी ने मुसल्मानों को राधनीतिक तोर पर एक पष्ट संदेश दिया है उन्थोंने कहा कि मुसल्मान भारत में अपनी हुकूमत तो नहीं बना सकते हैं लेकिन अपनी लीडरशिप जरूर पैदा कर सकते हैं उन्होंने मुसल्मानों से आवान किया है कि आपना नियत्त principio करें अपने नेताओं को विद्धान सबा और लोक सबा में भेजें देखिए ओवेसी ने मुस्लिम लीडर्शिप को लेकर क्या कहा उत्तर परदेश में हम पकारते रहे हम कहते रहे के देखो आप में ये उतनी ताकत नहीं है कि आप किसी हुकूमत को बदल सकें आप में इतनी ताकत थी है और रहेगी कि आप अपने नमाइंदों को कामियाब कर सकेंगे मगर हुआ किया वही पुरानी सियासत नाकाम सियासत जो पिछले 50-60 साल से कहली जा रही है मुसल्मानों से उसको दोराया गया उत्तर परदेश में और आपने ओर तो दे दिया उत्तर परदेश में मगर इसका नतीजा क्या निकला इसका नतीजा ये निकला कि बीजेपी का दुबारा बरसर अख्तेदार जमाद बन कर उपरी अगर आप अपने नमाइंदों को कामियाब कर लेते अगर आप अपनी आवास को उत्र परदेश के विधान सवा में पहुँचा देते तो आपके लिए लड़ने के लिए आपके हक के मतालबे के लिए आईन का हवाला दे कर आपकी जान और माल और तैजीब का तहाफुस कि लड़ाई को लड़ सकता था मगर आपके दिमागों में ये बात डाल दी गई कि नहीं हमको हुकूमत को बदलना है आप हुकूमत को नहीं बदल सकते ये मौजूदा दौर की सियासत को आपको समझना है मैं सियासत का एक ताले बेलिम हूँ और मुझे जो कुछ अल्ला सुभानाओ ताला ने थोड़ा बोट अपने फजल से मुझे समझने का सलीखा अता किया जो मैंने सियासत मरहुम गायद सालार मिल्द के पैरों के पास बैट कर सी की वो मुझे ये कहती है कि ये मौजूदा दौर हुकूमत आप नहीं बदल सकते बल्के अपने नुमाइंदों को कामियाब कर सकते इस बात को आपको जहन नशीद करना है ये कोई बुजदिली की बात नहीं कर रहा हूं बल्के हकीकत को बयान कर रहा हूं और हो सकता कि मेरे इस तकरीर के बाद तब सरे तनकीद शुरू हो जाएगी मुझे इन तनकीद करने वालों की कोई परवा नहीं बल्के जिनों ने अपीलें की थी उतर परदेश में के हुकूमत को बदलना है कहा है तुम लोग आज कहा है तुम लोग आज तुम के तुमारे चेहरे नजर नहीं आते जो बड़े बलंग बांग दावे कर रहे थे कंगा जम उनी तैजीव की आज कहा है तुम लोग नजर नहीं आते इसलिए मेरे अजीज़ दोस्तों और बज़र्गो जो मंदलिस इतिहाद अलमस्लमीन ने जो काम तेलेंगाना में किया जो मंदलिस इतिहाद अलमस्लमीन यल्ला के फजल और करम से महरा अश्रा में जो हमको कामियाबिया मिली जो अल्ला सुभानाओ ताला के फजल और करम से जो बिहार में मंदलिस को कामियाबिया मिली वो इस बात का पेगाम देती है कि आप अपने नुमाइंदों को कामियाब करो जो कल तक बिहार की assembly में सीमांचल का नाम लेने से लोग डरते थे कत्राते थे शर्मिंदगी महसूस करते थे आज बिहार की assembly के सेशन के दौरान हर सेशन में कोई ना कोई एक दिन मंजलीस किराकी ने assembly सीमांचल की अवाम की इनसाफ का मतालिबा करते हैं एवान assembly की कारवाई को रोग दिया जाता है और हद तो यह हो गई कि सीमांचल के इनसाफ की लड़ाई में जब बिहार परदेश के सदर अखतर लीमान ने लड़ाई लड़ी तो उनको उठाकर assembly के बाहर रख दिया गया मेरे अजीज दोस्तों और बुजगों मगर अवाम देख रही है कि कौन उनकी आवाज को उठा रहा है कौन इनसाफ की लड़ाई लड़ रहा है तो मंदलिस इस इतिहाद मुस्लमीन के इस पैगाम को आपको समझने की जरुआत है